दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों, आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है best web hosting services in India. तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक बेस्ट वेब होस्टिंग सर्विस बताऊंगा जो मैं यूज करता हूं और उसको आप भी यूज कर सकते हैं। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर जाएंगे तो आपको ऑफर्स भी मिलेंगे। तो अगर आप इस वेब होस्टिंग को परचेस करना चाहते हो इस वीडियो को देखने के बाद, तो आप उस लिंक पर क्लिक कर सकते हो, आपको बहुत बढ़िया ऑफर्स और डिस्काउंट्स वहां पर उस लिंक के थ्रू मिल सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा कि ये वेब होस्टिंग क्यों सबसे अच्छी है, मैं यूज करता हूं तो मैं अपना डैशबोर्ड भी आपको दिखाऊंगा कि मैंने कौन सी वेबसाइट इस पर होस्ट कर रखी है, और इसके अलावा मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन सा प्लान आपके लिए सबसे बढ़िया रहने वाला है। अगर आप ब्लॉग, ई कॉमर्स या कोई वेबसाइट आप बनाते हो तो उसके लिए सबसे बढ़िया प्लान आपके लिए कौन सा रहेगा, इन सभी चीजों के बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए मेरे लैपटॉप स्क्रीन में, और जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इस वेबसाइट पे आ जाओगे जो है bluehost की वेबसाइट। अब गाइस, मैं इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि ये क्यों बेस्ट वेब होस्टिंग सर्विस है। तो गाइस, सबसे पहले मैं यहाँ पे इसको होम पेज आपको चेक करा देता हूँ। यहाँ पर आप देखोगे कि आपको यहाँ पर फ्री डोमेन मिल जाता है। जब भी आप कोई भी होस्टिंग प्लान यहाँ से परचेस करते हैं तो आपको फ्री डोमेन मिल जाता है, जो कि अगर एक्चुअल में आप परचेस करने जाओगे डॉट कॉम तो आपको 780 या 900 रुपये तक आपको पड़ सकता है डॉट कॉम डोमेन। और ये जो रहेगा वो एक साल तक रहेगा। अगर आप 3 साल की होस्टिंग परचेस करते हो तो पहला साल आपका फ्री रहेगा, और अगर आप एक साल के लिए परचेस करते हो तो वो एक साल आपका फ्री रहेगा, ठीक है। और अब दूसरा है फ्री एसएसएल। गाइस, एसएसएल आज के डेट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप जानते ही हो, क्योंकि जो ब्राउजर्स है, अगर आप यहाँ पर भी देखोगे तो मैं आपको बताता हूँ एसएसएल क्या चीज़ है। तो अगर आप ये देखोगे यहाँ पर, यहाँ पे एचटीटीपी और आगे एस लिखा हुआ है, ठीक है। टॉप पे आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पर आपको एच टी टी पी एस दिखा। ये जो एस है इसी को हम बोलते हैं एसएसएल सर्टिफिकेट। जिस वेबसाइट को एसएसएल सर्टिफिकेट मिल जाता है उसके आगे एस लग जाता है, यानी कि hyper text transfer protocol secure, इसका ये मतलब होता है एच टी टी पी एस का फुल फॉर्म। तो यहाँ पर आप देखोगे कनेक्शन इज सिक्योर ऐसा लिखा हुआ आ रहा है। अगर आपने एसएसएल नहीं लिया होता तो यहाँ पे लिखा हुआ आता है नॉट सिक्योर, ठीक है, वो भी रेड कलर में। तो ऐसे में क्या होता है, कोई भी जो आपका यूजर है, जो भी आपका क्लाइंट है, आपकी वेबसाइट से कोई चीज परचेज नहीं करेगा अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स डालकर, ठीक है। तो इससे पता चल जाता है, उनको पता चल जाता है कि नॉट सिक्योर मतलब हम अगर अपनी डिटेल्स डालेंगे तो हम रिस्क में हैं। तो ये चीज आज की डेट में होना बहुत जरूरी है, तो वो चीज हमें यहाँ पे फ्री में मिल जाती है। अब तीसरा है premium Cloudflare CDN. Guys, CDN free में दे देना, वो भी प्रीमियम वाला, वो बहुत बड़ी बात है। कुछ ही कंपनीज ऐसी है जो यहाँ पर प्रीमियम क्लाउडफ्लेयर सीडीएन फ्री में देती है, ठीक है। तो ये बहुत ही बड़ी बात है। बाकी twenty four into seven support तो है ही, और ये तो खैर सब देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये तीनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट रहती है और हमको ये चीज़ें मिलनी ही चाहिए। मैं आपको बताऊंगा कि सीडीएन वगैरह क्या होता है और कहाँ पर है, क्योंकि मैंने खुद ने होस्टिंग ले रखी है। तो अगर आप देखोगे यहाँ पर, तो यहाँ बता दूँ, ये देखिए ये मेरा bluehost का अकाउंट है। तो मैंने यहाँ पर अपनी एक वेबसाइट को होस्ट कर रखा है, अभिषेक राइजेस, ठीक है। ये मेरी वेबसाइट है अभिषेक राइजेस डॉट कॉम। तो मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ जल्दी से। तो ये देखिए ये हमारा वेबसाइट ओपन हो चुका है, ठीक है। तो आपने देखा शायद एक सेकंड का टाइम भी नहीं लगा इसको ओपन होने में। तो गाइस परफॉर्मेंस के मामले में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब हम वापस आ जाते हैं साइट पर, मैं आपको बताता हूँ कि इसके प्लान्स वगैरह क्या है और क्यों हमारे लिए ये सबसे बढ़िया होस्टिंग हो सकती है, ठीक है। तो अब गाइस यहाँ पर ये प्रोवाइड करते हैं हमें shared hosting, VPS hosting, dedicated hosting और वर्डप्रेस होस्टिंग, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड करती है। यहाँ पर रीसेलर होस्टिंग हमें नहीं मिलती है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं शेयर्ड होस्टिंग पर, क्योंकि कोई भी नॉर्मल बंदा क्या करता है, जब भी अपनी एक वेबसाइट होस्ट करनी होती है या दस वेबसाइट होस्ट करनी होती है तो हमेशा शेयर्ड होस्टिंग ही लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चार प्लान आपको देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर सेट है छत्तीस महीने का, यानी कि तीन साल का सेट है। और गाइस मैं हमेशा बताऊँ, अगर आप ब्लॉग के लिए ले रहे हो, ठीक है, किसी मतलब वैसे तो अगर आप किसी भी कोई वेबसाइट बनाने के लिए लेते हो तो आपको हमेशा दो या तीन साल के लेना चाहिए। अब दो साल के लेने का कोई फायदा नहीं होता है, इसलिए मैं बताऊंगा तीन साल के लेना आपकी सबसे बढ़िया रहेगा। अगर आप चाहो तो बारह महीने का भी ले सकते हो, लेकिन यहाँ पर जो कॉस्ट होती है वो तीन सौ रुपये पर मंथ हो जाएगा अगर आप बारह महीने के लेते हो तो। मैं आपको पूरा कैलकुलेशन बताऊंगा कि आप कितना फायदे में रहोगे, इस वीडियो के एंड तक आप जरूर देखना, तो आपको पूरा फायदा आपको मिल जाएगा। और इसको परचेस करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर आपको डिस्काउंट भी मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखते हैं कि प्लान्स में हमें क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले हम बेसिक ही मानेंगे, एक साल के हिसाब से ही हम लेके चलेंगे और हम ये बेसिक वाला प्लान एक बार स्टार्ट करेंगे, फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसमें आपको सबसे ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। गाइस अगर आप लेना चाहते हैं, अगर आपको लग रहा है कि आ, मैं बिल्कुल नया हूँ, एकदम बिगिनर हूँ, मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है, मुझे पता नहीं मेरी वेबसाइट चलेगी कि नहीं चलेगी, मैं जब डालूंगा उसमें चीज़ें मुझे व्यूज़ आएंगे कि नहीं आएंगे, कुछ आइडिया नहीं है अगर आपको, तो आप ये वाला प्लान ले सकते हो, ठीक है। पहली बार आप ज़िंदगी में पहली बार होस्टिंग परचेज कर रहे हो तो। अब क्यों, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको एक वेबसाइट आप होस्ट कर सकते हो, ठीक है, एक ही वेबसाइट होस्ट कर पाओगे, ये एक कमी इसमें रह सकती है, लेकिन आगे वाले प्लान्स में आप अनलिमिटेड वेबसाइट्स होस्ट कर सकते हो, उसके बारे में आगे बात करेंगे। यहाँ पर आपको फिफ्टी जी बी का एस एस डी स्टोरेज मिलता है, क्योंकि एस एस डी बहुत फास्ट स्टोरेज होता है, तो आपको आज के डेट में एस एस डी स्टोरेज ही लेना चाहिए अगर आप शेयर्ड होस्टिंग ले रहे हो तो। वी पी एस होस्टिंग में एस डी डी लोगे तो भी मजा आ जाएगा, लेकिन शेयर्ड होस्टिंग में आपको हमेशा एस एस डी स्टोरेज लेना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर पचास जी बी का एस एस डी स्टोरेज मिलता है, जो कि बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा होता है। और उसके बाद अनलिमिटेड बैंडविड्थ, बैंडविड्थ आपको अनलिमिटेड मिल रहा है यहाँ पर, तो ये एक बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ये जो आपका ट्रैफिक होता है ना, आपकी वेबसाइट में मंथली जो ट्रैफिक होता है वो अनलिमिटेड हो जाता है एक तरह से, ठीक है। तो अब यहाँ पर फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट, जैसा कि मैंने शुरू में बोला था, एसएसएल सर्टिफिकेट फ्री मिलता है, ठीक है। स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस, ये जो ये लास्ट वाला जो है हाई परफॉर्मेंस देता है, लेकिन गाइस स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस जो बात होती है, अगर ये वाले प्लान की अगर हम बात करें तो अभी आपने मेरी वेबसाइट देखी कैसे ओपन हुआ, तो मैंने ये वाला प्लान परचेज किया है, ठीक है। तो मुझे तो आप देख सकते हो मेरी वेबसाइट कितनी फास्ट खुली थी, तो पूरे साल के बारह हज़ार रुपये शेयर्ड होस्टिंग के लिए देने में समझदारी नहीं है। तो ये वाला प्लान तो मैं आपको कभी भी सजेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं, वन इंक्लूड डोमेन, मतलब एक डोमेन आप यहाँ पे लगा सकते हो जो कि वन वेबसाइट यहाँ पे जो लिखा है, ठीक है, और वो डोमेन फ्री रहेगा आपके लिए, ठीक है। और फाइव पार्क डोमेन्स, मतलब आप बाहर से आप डोमेन्स लेके लगा सकते हो, और पच्चीस सब डोमेन्स आपको मिल जाता है, ठीक है। और आपको एक साल तक फ्री डोमेन मिलता है, फिर फिर से वो बात लिख दी है यहाँ पे। और फ्री ब्लू जैसे, खैर ये सब तो अट्रैक्ट करने वाली चीज़ें हैं, हमारे हमें जो मेन चीज़ों पर फोकस करना है वो ये सारी चीज़ें होती है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमारे लिए सबसे ज़्यादा मेन होती है, ठीक है। फ्री डोमेन और क्लाउड फ्लेयर सीडीएन के बारे में यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है, लेकिन सीडीएन आपको मिलेगा, मैं आपको प्रूफ दिखाऊंगा सीडीएन मुझे मिला है। तो गाइस सेकंड वाला जो प्लान है और थर्ड वाला प्लान है, अगर आप इन दोनों की प्राइसिंग देखोगे तो आपको सेम दिखेगी, ठीक है। अब मैं आपको इसका डिफरेंस बताऊंगा। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर ये जो दूसरा वाला है ये लेंगे तो आपको ये एक्स्ट्रा चीजें मिलेगी, domain privacy, site backup, code guard basic और फ्री साइट माइग्रेशन। ये साइट माइग्रेशन ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस, क्योंकि हो सकता है आपकी वेबसाइट किसी और होस्टिंग कंपनी के पास चल रही हो और वहां से आपको यहाँ पर माइग्रेट कराना, और अगर आपको माइग्रेट करना नहीं आता ढंग से तो ये कंपनी आपको माइग्रेट करके देगी। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात होती है फ्री साइट माइग्रेशन मिलना। तो इस वजह से ये वाला आप ले सकते हो, इसके कंपैरेटिवली इसमें आपको फायदा रहेगा, क्योंकि प्राइस तो सेम ही है। तो ऐसे में अगर ये लेने में क्या दिक्कत है, तो आप सोच रहे होंगे कि अगर इसमें ज़्यादा मिल रहा है तो ये प्लान यहाँ पे है ही क्यों, है ना, ये भी एक बात है। तो मैं आपको बताऊंगा, जब रिन्यू करोगे तो यहाँ पर आपको सिक्स सेवेंटी नाइन रुपीज़ लगेंगे रिन्यू करने। तीन साल बाद जब आप इसे रिन्यू करोगे तो आपको मंथली सिक्स सेवेंटी नाइन रुपीज़ पर ये रिन्यू होगा और ये नौ सौ निन्यानवे रुपये पर रिन्यू होगा मंथली। इस तीन साल बाद आप एक अलग लेवल पे होंगे, तो उस टाइम आपके लिए ये अमाउंट एक बड़ी बात नहीं रहेगी। लेकिन मैं बता दूं, जितना भी यहाँ पर लिखा है इतना आपका रिन्यूअल नहीं लगेगा। उस टाइम पर कुछ ना कुछ ऑफर हमेशा चलता है, ठीक है। मैंने भी रिन्यू कराया है अपनी वेबसाइट्स, तो हमेशा उनके पास एक ऑफर रहता है, क्योंकि वो नहीं चाहते कि उनके कस्टमर्स जाए। तो आपको ये जो यहाँ पर मंथली टू नाइन्टी नाइन पड़ रहा है, उस टाइम पर आपको हो सकता है फाइव हंड्रेड रुपीज़ पड़ जाए मंथली, लेकिन नौ सौ निन्यानवे, नौ सौ उन्नीस रुपये तो कतई नहीं पड़ने वाला, बिल्कुल चांसेस ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर तीन सौ की जगह पाँच सौ होगा, हंड्रेड परसेंट होगा पाँच सौ, क्योंकि रिन्यूअल कॉस्ट हमेशा ज़्यादा ही होती है। लेकिन यहाँ पर नौ सौ उन्नीस रुपये का कभी भी नहीं रहने वाला मंथली, ठीक है। तो ये एक बहुत अच्छी बात रहेगी। तो इसीलिए इन दोनों प्लान्स में सिर्फ ये डिफरेंस है कि रिन्यूअल के टाइम पे कॉस्ट इसकी कम रहती है और इसकी ज़्यादा रहती है। और उस टाइम अगर आप चाहते हो डाउनग्रेड करना तो कर सकते हो, मतलब उस टाइम अगर आप चाहते हो कि मुझे ये वाला नहीं चाहिए, ये वाला चाहिए, तो आप इस पर आ सकते हो। आपके पास साइट माइग्रेशन की तो उस टाइम आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। और ये दोनों चीज़ें कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें तो है नहीं, ठीक है। तो इस, इस केस में आप चाहो तो ये वाला भी ले सकते हो, ये वाला ले सकते हो, ये तो कम्प्लीटली आपके ऊपर है, ठीक है गाइस। तो बाकी सारी चीज़ें वही सेम रहती है ऊपर ऊपर तक, तो बाकी नीचे ये चीज़ें हैं जो आपको एक्स्ट्रा मिल जाती है। अब मैं आपको बता दूं कि इनमें आपको कंप्लीट कॉस्ट लगने वा-, क्या वाली है, ठीक है। अब सबसे पहले तो हम बेसिक प्लान को एक बार सेलेक्ट कर लेते हैं। बेसिक प्लान को सेलेक्ट करने के बाद आगे बढ़ेंगे और हम देखेंगे कि फाइनल हमें क्या कॉस्ट लगने वाली है। आपको कोई भी डोमेन यहाँ पर सेलेक्ट करना है, मैं यहाँ पर अभी कुछ भी सेलेक्ट कर लूंगा एक बार के लिए।
स्पेस लगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर नेक्स्ट कर देंगे हम और फाइनल जो कॉस्ट लगेगी वो हम चेक कर लेंगे। फिर मैं आपको तीसरा वाला प्लान भी बताऊंगा। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो सात हज़ार एक सौ चौंसठ रुपये आपको यहाँ बता रहा है और इसका जो फाइनल प्राइस आपको सोलह हज़ार यहाँ बता रहा है। तो गाइस सोलह हज़ार नहीं लगने वाले आपको वो, क्योंकि इन लोगों ने इन तीन चीज़ों को एक्स्ट्रा इंक्लूड कर दिया है। डोमेन प्राइवेसी हमें नहीं चाहिए, ठीक है, टर्न इट ऑफ, और ये भी हमें नहीं चाहिए और ये भी हमें नहीं चाहिए। तो अब आप देख सकते हो सिर्फ सात हज़ार रुपये आपको यहाँ पर लग रहे हैं, ठीक है। सात हज़ार रुपये वो भी तीन साल के लिए, तीन साल के लिए सात हज़ार रुपये एक बहुत ही कम अमाउंट होता है, ठीक है, बहुत कम अमाउंट होता है। तो ये वाला प्लान आप ले सकते हो, आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे फ़ायदा देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर आपको सिर्फ एक ही वेबसाइट मिलेगी, ठीक है। अब हम देखते हैं अगला जो तीसरा प्लान जो मैंने बताया था, जो मैंने लिया हुआ, उसमें कितनी कॉस्ट आती है वो हम चेक कर लेते हैं। वापस पीछे चलेंगे हम, इसको क्लोज कर देते हैं और ठीक है। अब ये वाला प्लान हम सेलेक्ट कर लेंगे, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर भी हमें एक डोमेन एंटर करना पड़ेगा। ठीक है, कुछ भी एंटर कर देते हैं और चेक करना है कि अवेलेबल है कि नहीं, चेक करना है। अवेलेबल तो होगा ही क्योंकि रैंडमली हमने एंटर किया है। तो अब यहाँ पर हमें जो अमाउंट दिखा रहा है वो दस हज़ार सात सौ चौंसठ रुपये बता रहा है तीन साल के लिए। तो यहाँ पर हमें इतना सब कुछ मिल रहा है, अनलिमिटेड डोमेन, अनलिमिटेड आपको स्टोरेज मिल रही है, अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिल रहा है, ठीक है। ये बहुत सारी चीज़ें आपको अनलिमिटेड मिल रही है यहाँ पे। और उस केस में आपको तीन साल के दस हज़ार सात सौ चौंसठ रुपये एक बहुत ही बढ़िया इन्वेस्टमेंट रहने वाला है। और इसके बाद ये वाला जो है हमें इसको, ये सारी चीज़ें तो अब आपको फ्री में मिल रही है, जो हमने पहले कैंसिल किया था वो सारी चीज़ें फ्री में मिल रही है। अब हम इसको बंद कर देंगे तो आप देखिए दस हज़ार सात सौ चौंसठ रुपये आपके तीन साल के लिए पड़ने वाला है। अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट बात, वापस पीछे आ जाते हैं एक बार और मैं आपको बता दूं कि तीन साल के लिए क्यों लेना चाहिए। गाइस क्या होता है ना कि अगर आप कोई ई कॉमर्स वेबसाइट चला रहे हो या फिर कोई ब्लॉग चला रहे हो, उस पर ट्रैफिक लाते लाते उसको रैंक करने में, उसका अलेक्सा रैंक इंप्रूव करने में, बैकलिंक्स बनाने में आपको एक साल का टाइम लग जाता है। ठीक है, आप सोचोगे कि एक साल में मुझे रिजल्ट मिलना शुरू हो जाए तो यार ये पॉसिबल नहीं है। तो ऐसे में क्या होगा, अगर आपने सिर्फ एक साल का लिया, ठीक है, तो क्या होगा कि एक साल बाद आप उसे रिन्यू नहीं कराओगे क्योंकि आपको लग रहा है कि यार मुझे रिजल्ट तो मिल नहीं रहा, मिल ही नहीं रहा है एक साल में। ठीक है, तो ऐसे में डेढ़ साल के बाद आपको रिजल्ट मिलना शुरू होता है यहाँ पर, और एक साल में तो आपकी होस्टिंग बंद हो जाएगी और आप सोचोगे यार मतलब तो नहीं है, रिन्यू किस बात के लिए कर रहा हूँ मैं। ठीक है, ये दिक्कत आ जाती है। तो यहाँ पर अगर आप तीन साल के ले लोगे तो आपको पता चलेगा कि जो कुछ भी आपने किया उसका क्या आउटपुट निकल रहा है। अगर आप एक साल तक मेहनत करोगे तो दूसरा साल के लिए अगर आपको रिन्यू नहीं कराना पड़ेगा ना, आपको लगेगा चल पैसे तो लग नहीं रहे, तीन साल चलना चाहते तो तीन साल काम कर लेता हूँ मैं, ऐसा आप सोचोगे। तो ऐसे में क्या होगा कि आप काम करोगे और उसका आउटपुट भी आपको मिलेगा। लेकिन अगर आप सिर्फ एक साल के लिए लोगे तो पैसे भी वहां ज्यादा लग रहे हैं एक साल के केस में, और सबसे बुरी बात यह कि एक साल तक कोई अगर आउटपुट नहीं, देखो वैसे तो छः महीने अगर आप अच्छा खासा एसईओ कर लेते हो तो सातवें आठवें महीने में आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाता है। लेकिन क्या होता है ना कि हम इतना प्रॉपरली काम नहीं कर पाते, बिजी होने की वजह से ऐसा कुछ होने की वजह से हम प्रॉपरली काम नहीं कर पाते, क्योंकि नॉर्मली लोग क्या करते हैं, साइड हसल करते हैं, जॉब के बाद काम करते हैं कुछ लोग, ठीक है, तो वो इतना टाइम नहीं दे पाते। तो ऐसे में क्या होता है, उनको लगा इन सब बातों में कोई मतलब नहीं रखा, लेकिन गाइस इन सब बातों में बहुत मतलब है, तभी ये सारी कंपनियां चल रही है, ठीक है। तो अब ये एक साल तक जब आप काम कर लोगे, दूसरे साल के दूसरे साल के लिए आपको रिन्यू नहीं कराना पड़ेगा, तो ऑटोमेटिकली वो चलता रहेगा और आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा और रिन्यू आपको कराना नहीं पड़ेगा। और रिन्यू करा तो वैसे भी ज़्यादा पैसे लगेंगे, तो आप नहीं कराने वाले रिन्यू, मैं अच्छी तरीके से जानता हूँ। तो यही चीज़ रहती है। ये एक आ, एक ऐसा सिचुएशन होता है ना जहाँ पर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें करना क्या है। एक साल बाद अगर रिन्यू कराना पड़ जाता है तो हम सोचते हैं कि यार आउटपुट मिल नहीं रहा है, फिर से पैसा लगा रहे हैं, क्या मतलब निकल रहा है। अगर ऑलरेडी आपने पैसा लगा रखा हो, कोई बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं है, पहला प्लान के सात हज़ार और तीसरे प्लान के दस हज़ार रुपये, कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है अगर आप एक अपने पूरे फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो तो, ठीक है। तो इसलिए आपको हमेशा तीन साल के लिए लेके चलना चाहिए। तो गाइस अब चलिए मैं जल्दी से बता देता हूँ मेरी वेबसाइट में मैंने क्या क्या मतलब क्या क्या चीज़ें हमें यहाँ पर मिलती है। तो ये मेरा bluehost का अकाउंट है, आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे लॉगिन कर रखा है, मेरा नाम है अभिषेक भी, और आप देख सकते हो यहाँ पे लॉग आउट का ऑप्शन है, मतलब मैंने <laughs> एक्चुअल में लॉगिन कर रखा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देखते हैं ये है मेरी वेबसाइट, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा मैनेज साइट पे, और जैसा कि मैंने आपको बताया ये मेरा ब्लॉग है, और इसके बाद ये bluehost जो सी पैनल आपको देता है ये वो सी पैनल है। तो आप देख सकते हो हर चीज़ अनलिमिटेड है। ये जो साइन है इसका मतलब होता है अनलिमिटेड। तो इसमें से मैंने तीन सौ एम बी यूज़ किया है, इसमें मैंने फाइल यूसेज सेवन सेवन थाउजेंड किया है, और my S Q L disk usage भी थर्टी फोर, तो हर चीज़ के आगे अनलिमिटेड है, मतलब सब कुछ आपको यहाँ पे अनलिमिटेड मिल रहा है, ठीक है। मैंने हालांकि बहुत कम यूज़ किया है, ठीक है, लेकिन आपको अनलिमिटेड रिक्वायरमेंट नहीं होती इतने ज़्यादा कि रिक्वायरमेंट हमें होती नहीं है कभी भी, ठीक है। लेकिन फिर भी एक मैंने अनलिमिटेड वाला प्लान एक बार ले लिया, क्योंकि हो सकता है मैं फ्यूचर में दो चार डोमेन और लगा दूँ इसमें, मेरे पास तो तीन साल का टाइम पड़ा है ना, अभी आराम से कर सकता हूँ मैं, जो चाहे वो कर सकता हूँ इसके साथ, तो मैंने इसलिए अनलिमिटेड ले लिया। तो आपको भी मेरे हिसाब से अनलिमिटेड लेना चाहिए, बाकी आपकी मर्जी है, आप कोई भी ले सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं, ये हमारा bluehost का अकाउंट है जब मैंने लॉगिन कर रखा है। जैसे कि मैंने बात की थी आपको सीडीएन की, तो गाइस हम यहाँ पे आ जाएंगे परफॉर्मेंस में, और यहाँ पर आपको दिखाएगा सीडीएन एक्टिव। ये देखिए क्लाउडफ्लेयर सीडीएन है ये हमारा, और ये एक्टिव है। आपको अलग अलग लेवल पे कैशिंग यहाँ पे मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा ब्लॉग है तो मैंने ब्लॉगिंग में लगा रखा है, और आप चाहो तो सिंगल सर्वर भी सेट कर सकते हो उसको, ठीक है। मैंने क्लाउडफ्लेयर पे सेट किया हुआ है, क्योंकि मैं क्लाउडफ्लेयर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है यार आज की डेट में। क्लाउडफ्लेयर सीडीएन होता है, अलग अलग जगह पर आपकी वेबसाइट स्टोर की जाती है, ताकि अलग दुनिया के अलग अलग जगह पर बैठने वाले लोगों को पूरा आपके सर्वर तक पहुंचने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उनके पास के एरिया में जो सर्वर रहेगा उस पर भी आपकी वेबसाइट रहती है क्लाउडफ्लेयर के होने की वजह से। आप सीडीएन के बारे में पूरा समझाऊंगा तो बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है। अब मैंने अपने वेबसाइट पर कौन कौन सा प्लगइन यूज़ किया है, ये सारी चीज़ों का डिटेल यहाँ पर मिल जाता है। मैं चाहे तो किसी प्लगइन को यहीं से बंद कर सकता हूँ। सिक्योरिटी वगैरह की अगर बात करें, एसएसएल सर्टिफिकेट है मेरे पास, तो बहुत सारी चीज़ जब चाहे ऑन ऑफ कर सकता हूँ मैं इसको, ठीक है। बैकअप्स यहाँ पर रहते हैं, जितने ही बैकअप्स मैंने ले रखा है, हर डे ये बैकअप लेता रहता है, ठीक है। तो ये बैकअप्स यहाँ पर अवेलेबल है आपके पास। और यूज़र्स कौन कौन से अपने वेबसाइट पे जितने भी यूज़र्स ने लॉगिन कर रखा होगा उनकी सारी डिटेल रहेगी। और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर देखिए मार्केट प्लेस है, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। आपका ईमेल वगैरह आपने जो बनाया वो आपको देखने को मिल जाएगा। और इसके अलावा डोमेन्स वगैरह मैंने कोई ईमेल बनाई नहीं है तो इसलिए आपको कुछ दिख नहीं रहा है, ठीक है। और अभिषेक राज डॉट कॉम मेरा डोमेन है और रिन्यू करा सकता, प्राइवेट वेरीफाइड, ये सारी चीज़ इसको मैनेज कर सकता हूँ, जब चाहे इसको रिन्यू करा सकता हूँ। तो सारा ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ऑटो रिन्यू डोमेन ये ऑप्शन यहाँ पर चालू है, अगर आप बंद करना चाहे तो बंद कर सकते हैं, ठीक है। और ये सारी चीज़ें आप यहाँ से मैनेज कर सकते हो। मेन चीज़ तो ये मैं आपको जो दिखाना चाहता था वो था इसका सी डी एन, जो परफॉर्मेंस है जो सी डी एन मैं आपको दिखाना चाहता था। और डेली बैकअप्स ये लेता रहता है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है, डेली बैकअप लेना चाहिए। और यहीं से आप अपने वर्डप्रेस के एडमिन पे भी लॉगिन हो सकते हो। और अब चलिए देख लेते हैं सी पैनल। सी पैनल के अंदर अगर हम देखें तो ये रहा हमारा सॉफ्टवेयर के लिए ऐप इंस्टॉलर, जहाँ पर आप वर्डप्रेस को इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। जो वन क्लिक इंस्टॉल की बात की थी वो ये है। और ये सॉफ्टवेयर के अंदर भी वर्डप्रेस दिया गया है, यहाँ पे आप डायरेक्टली जाके वन क्लिक इंस्टॉल कर सकते हो। अ, मैंने इस पर क्लिक कर, ओके, ये देखिए आप वन क्लिक में यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर सकते हो अपनी वेबसाइट में। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है। कोई सब डोमेन वगैरह आप बनाते हो तो आप इसको सब डोमेन भी आप बहुत सारे बना सकते हो, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा यहाँ पर आपको डेटाबेस भी अनइंस्टॉल मिलता, मतलब ये बहुत अनलिमिटेड मिलता है। ये देखिए यहाँ पर आपको माई एस क्यू एल डेटाबेस भी ये अनलिमिटेड मिलता है, तो आप जितने चाहे वो सब डोमेन बना सकते हो। और उसके अलावा आप उन सब पर वर्डप्रेस भी इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। माई एस क्यू एल डेटाबेस अनलिमिटेड होने का यही फायदा है, अगर एक ही डेटाबेस मिलता है तो आप एक जगह वर्डप्रेस इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन बाकी सारी जगह पर आप वर्डप्रेस इंस्टॉल नहीं कर सकते। तो ये एक डिफरेंस रहता है इसका। तो गाइज ये रहा इसका सी पैनल और ये रहा इसका bluehost का मेन अकाउंट। यहाँ पर भी आप सी पैनल में जो जो काम आप कर सकते हो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर भी कर सकते हो और यहाँ पर भी आप कर सकते हो। और ये तो मेरी वेबसाइट है ही। तो गाइस मैंने आपको पूरी चीज़ें अच्छी तरीके से समझा दी कि ये क्यों हमारे सबसे बढ़िया वेब होस्टिंग सर्विस है, क्योंकि यहाँ पर बहुत बढ़िया सा प्लान है 3 साल के लिए और सब कुछ यहाँ पर आपको मिल रहा है अनलिमिटेड। ठीक है, एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। चाहो तो अगर आपके पास आपको लग रहा है कि एक बहुत बड़ा कुछ आप करने वाले हो तो आप ये वाला भी ले सकते हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर बहुत बड़ा कुछ करने जा रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप या तो वीपीएस होस्टिंग ले लीजिए। डेडिकेटेड तो खैर यार बहुत बड़ी अलग ही चीज़ हो जाएगी, वीपीएस होस्टिंग आप ले सकते हो, वो एक अच्छा ऑप्शन आपके पास रह सकता है, ठीक है। तो ये रहा वीपीएस के तीनों प्लान्स, आप जो भी लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा चीज़ें मिलती है, ठीक है। आपको 2 कोर सीपीयू मिल जाता है, ये सारी अच्छी बातें रहती है, तो आप ये भी इन सब चीज़ों के साथ भी आप जा सकते हो। तो दोस्तों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, डिस्काउंट आपको उसी लिंक के थ्रू मिलेगा, तो वहां से जाके आप इसे परचेस कर सकते हो। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, क्योंकि मैं bluehost यूज़ कर चुका हूँ तो मुझे इसके परफॉर्मेंस और हर चीज़ के बारे में सब कुछ पता है, तो कोई भी चीज़ आप पूछना चाहो तो पूछ सकते हो। बाकी वीडियो अगर आपको पसंद आता है, आता है तो आप इसको लाइक जरूर कर दें, क्योंकि इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिए।
उम्मीद है वीडियो को पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।